नमस्कार, मैं आलोक सिंह आप लोगों के साथ ह्यूमन एनाटॉमी एंड physiology का चैप्टर द एनिमल टिश्यू के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश कर रहा हूं। पिछली क्लास में हम लोगों ने ये स्टडी किया एनिमल टिश्यू को कैसे डिफाइन करेंगे और एनिमल tissues कितने टाइप्स की होती हैं। वहाँ ये बताया गया कि हम एनिमल tissues को फोर टाइप्स में डिवाइड करते हैं। वो है हमारी epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue and nervous tissue. इनमें से पिछली क्लास में हम लोगों ने स्टडी किया कि एपिथेलियल टिश्यू को कैसे डिफाइन करेंगे, उसका क्या स्ट्रक्चर है, उसके क्या फंक्शंस हैं और उसके कितने टाइप्स होते हैं। जब हम एपिथेलियल टिश्यू को डिफाइन कर रहे थे उस समय यह बताया गया कि एपिथेलियल टिश्यू का, एपिथेलियल tissues के जितने भी cells हैं उनका ग्रोथ Connective tissue के ऊपर होता है। आज हम लोग यही जानेंगे कि Connective tissues क्या होती हैं, उनका क्या स्ट्रक्चर है और उनका क्या फंक्शन है। अपनी क्लास को शुरू करने से पहले थोड़ा सा हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि Connective tissue होता क्या है। इसके नाम से ही क्लियर है कि वैसा टिश्यू जो tissues किसी दो ऑर्गन को आपस में कनेक्ट कर रहा हो, डिफरेंट tissues को आपस में कनेक्ट कर रहा हो, tissues या ऑर्गन्स को रैप कर रहा हो या उन्हें प्रोटेक्ट कर रहा हो, उन्हें कुशन प्रोवाइड कर रहा हो, उन्हें सपोर्ट दे रहा हो, उन्हें इंसुलेट कर रहा हो, उन्हें स्ट्रेंथ दे रहा हो, या न्यूट्रिएंट मटेरियल को स्टोर कर रहा हो, या ये न्यूट्रिएंट मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन का काम कर रहे हो। ये सारी के सारी काम हमारे शरीर के अंदर Connective tissue के द्वारा परफॉर्म की जाती हैं। आइए हम लोग जानते हैं कि हमारे बॉडी में ये Connective tissue कहाँ कहाँ पाया जाता है, बॉडी के किस किस पार्ट में Connective tissue पाई जाती हैं। यह एक ऐसा tissues है जो मोस्ट एबंडेंट अमाउंट में हमारे बॉडी में पाई जाती हैं। मीन्स जितने भी tissues होंगे उनमें से जो सबसे ज़्यादा नंबर्स होंगे that is the connective tissues. हम सभी को मालूम है कि हमारी बॉडी का जो फ्रेम वर्क है वो बोन्स के बनी हुई है या स्केलेटल सिस्टम की बनी हुई है। ये स्केलेटल सिस्टम के अंदर बहुत सारी बोन्स पाई जाती हैं। क्या आपको मालूम है कि स्केलेटल सिस्टम में कितनी बोन्स पाई जाएंगी? अबाउट 206 की 206 बोन्स मिलकर हमारे बॉडी के अंदर स्केलेटल सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं, स्केलेटल सिस्टम को फॉर्म करते हैं।
और ये हमारे बॉडी का ढांचा है, हमारे बॉडी का फ्रेमवर्क है। और ये जो 206 बोन्स हैं वो बोन्स आपस में एक दूसरे से यूनाइटेड हैं और वो जो यूनाइट होंगी that is by the connective tissues. कि हमारी बॉडी के अंदर Connective tissues इन सभी बोन्स को आपस में यूनाइट करती हैं और उस Connective tissue का हम लोग नाम देते हैं इट इज लिगामेंट। जैसे यहाँ पे डायग्राम है, this is the diagram of the bones in legs. अब यहाँ पे जो बोन्स हैं लेग्स, ये बोन्स हैं और ये बोन्स हैं और ये दोनों बोन्स आपस में यूनाइट है जिस स्ट्रक्चर के द्वारा, उसे हम लोग कहते हैं इट इज लिगामेंट। मीन्स ये लिगामेंट एक हमारी क्या हो गई, it is a connective tissue. अब हम लोग क्या देखते हैं कि जो बोन्स हैं, इस बोन्स के ऊपर बहुत सारे मसल्स पाई जाती हैं और ये मसल्स बोन्स से कनेक्टेड होंगी। जिस टिश्यू के द्वारा ये मसल्स बोन से कनेक्ट होती हैं वो भी Connective tissues हैं और उस टिश्यू का हम लोग नाम देते हैं इट इज ए टेंडन। आप यहाँ डायग्राम में देखेंगे, दिस इज द टेंडन्स। इस टेंडन्स का काम क्या है कि ये मसल्स को बोन के साथ कनेक्ट करेंगे और फिर ये मसल्स बॉडी के मूवमेंट में, बॉडी के लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। इन मसल्स के ऊपर स्किन पाई जाती हैं और ये स्किन मसल्स के साथ अटैच्ड होंगी। जिन टिश्यू के द्वारा ये मसल्स के साथ अटैच्ड हैं वो टिश्यू भी Connective tissue ही होती हैं और उसे हम लोग कहते हैं it is loose connective tissue, या हम नाम देंगे एरियोलर Connective tissue. ये connective tissue semi solid form में होंगी और ये स्किन को मसल्स के साथ कनेक्ट करती हैं और इसे हम लोग कहते हैं एरियोलर टिश्यूज। इसके अलावा जो हम बोन की बात कर रहे हैं, जी हम कि हमारी जो बॉडी स्केलेटल सिस्टम बनी हुई है, ये बोन भी हमारी इटसेल्फ है Connective tissues. यहाँ पे एक और आश्चर्य की बात है, हम जब टिश्यूज की बात करते हैं हम ये समझते हैं उसका कोई सेल हो, कोई शेप और साइज है, लेकिन Connective tissue में कुछ Connective tissue ऐसी भी हैं जो लिक्विड फॉर्म में होती हैं, जो फ्लूइड फॉर्म में होती हैं और उसका एग्जाम्पल है ब्लड। कि हमारे बॉडी के अंदर जो ब्लड है वो ब्लड फ्लूइड है और वो भी एक टिश्यू है, और वो कौन सा टिश्यू है, that is the vascular tissues. तो अभी तक हम लोगों ने क्या जाना कि हमारी बॉडी के अंदर डिफरेंट टाइप्स की Connective tissues पाई जाएंगी और वो है नंबर वन हम लोग नाम दे रहे हैं it is a ligament, number two it is a tendon, number three it is the areolar tissues, number four it is bone and number five it is ब्लड। तो ये सारी Connective tissue हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे Connective tissue हमारे बॉडी में पाई जाती हैं। तो आइए हम लोग ये जानते हैं about types of connective tissues कि हमारे जो Connective tissues हैं ये Connective tissues कितने टाइप्स की होती हैं। ये जो टाइप्स हैं इन टाइप्स को हम लोग करेंगे कि इसे हम लोग टू टाइप्स में डिवाइड कर रहे हैं। जो पहला टाइप है वहाँ पर यह बताया जा रहा है it is connective tissue proper, और दूसरा हम लोग कहेंगे it is the specialised connective tissue. Means हमने क्या किया कि Connective tissue को टू टाइप्स में डिवाइड किया, connective tissue proper and specialised connective tissue. ये जो हमारी Connective tissue प्रॉपर है ये फर्दर फिर से इनको हम लोग दो पार्ट में या दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं। और ये जो टाइप्स हमारी हैं this is the dense connective tissue and loose connective tissue. कि जो हमारी Connective tissue प्रॉपर है वो टू टाइप्स की हो गई, एक का नाम दिया गया डेंस Connective tissue और दूसरा का नाम दिया गया लूज Connective tissue. और फिर ये जो डेंस Connective tissue है वो थ्री टाइप्स की है और जो हमारी लूज Connective tissue है वो भी हमारी थ्री टाइप्स की है। जो डेंस Connective tissue है थ्री टाइप्स की कौन कौन सी है, पहले कहेंगे रेगुलर Connective tissue, दूसरा हम कहेंगे इरेगुलर Connective tissue, तीसरा हो गया इलास्टिक Connective tissue. और ठीक इस तरह से जब हम लूज Connective tissue की बात करेंगे तो ये हो गया हमारी areolar connective tissue, adipose tissue या adipose connective tissue and reticular connective tissues. तो इस तरह से हम लोगों ने ये स्टडी किया, ये जाना कि जो tissues है वो tissues डिफरेंट टाइप्स की होती हैं। इन tissues के बारे में एक एक करके स्टडी करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा हम लोग ये जानते हैं कि कॉमन फैक्टर्स क्या-क्या हैं, कॉमन फीचर्स क्या-क्या हैं जो इन Connective tissues में पाई जाती हैं। सबसे पहले कि ये जो Connective tissues हैं इनका डिफरेंट रोल है, डिफरेंट साइज है, डिफरेंट शेप्स है, डिफरेंट फंक्शंस हैं, लेकिन फिर भी हम इन्हें एक ग्रुप में रख रहे हैं और उसे हम लोग कहते हैं it is the connective tissue. क्या कर रहा है ये? ये सपोर्ट भी कर रहा है ऑर्गन को, ऑर्गन को स्ट्रेंथ भी कर रहा है, न्यूट्रिएंट को स्टोर भी कर रहा है, न्यूट्रिएंट को ट्रांसपोर्ट भी कर रहा है, ऑर्गन को आपस में कनेक्ट भी कर रहा है। सभी का फंक्शंस अलग-अलग है, लेकिन और सभी का शेप भी अलग-अलग है, लेकिन हम इन्हें एक ही टाइप में रखते हैं, that is the connective tissue. उसका मेन कारण क्या है कि ये जो Connective tissues हैं, इस Connective tissues का ग्रोथ हमारे बॉडी के अंदर होती है, और बॉडी के अंदर नहीं कहेंगे, एम्ब्रियो के अंदर। जैसे हम लोगों ने स्टडी किया था कि एपिडर्म, एपिथेली, एपिथेलियम टिश्यू फर्स्ट टिश्यू है जिसका ग्रोथ एम्ब्रियो से होता है।
इसी एम्ब्रियो के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम लोग नाम देते हैं मेसेनकाइमा। और ये जो मेसेनकाइमा है इसके से बहुत सारे टिश्यूज डेवलप होंगी और इनके द्वारा जितने भी टिश्यूज डेवलप होती हैं उन सभी को हम लोग एक ग्रुप में रखते हैं and that is the connective tissue. मतलब हम लोग जो स्टडी किया कि ब्लड है, बोन है, कार्टिलेज है या लिगामेंट्स हैं या टेंडन्स हैं, ये जो सारी सारी सभी Connective tissues हैं, तो इन सभी का जो डेवलपमेंट है वो कहाँ से हो रहा है, तो from the embryo that is the mesenchyma. और चूंकि ये मेसेनकाइमा से इनका ग्रोथ हो रहा है इसलिए हम लोग इसको एक कैटेगरी में रखते हैं। जी, किसी भी Connective tissues में थ्री मैटर्स पाई जाएंगी, थ्री पार्ट्स पाई जाएंगी। एक हम कहते हैं Ground मटेरियल, दूसरे को हम लोग कहेंगे fibres और तीसरे कहेंगे cells. Ground materials, fibres and cells. इनमें से Ground मटेरियल्स एंड fibres हैं वो नॉन लिविंग पार्ट है और जो cells हैं वो हमारा लिविंग पार्ट है। अभी तक हम लोगों ने जाना कि Connective tissues के कॉमन फीचर्स क्या हैं। एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं कि Connective tissues के अंदर थ्री कंपोनेंट्स पाई जाएंगी, चाहे वो कोई भी Connective tissues हो, किसी भी टाइप का Connective tissues हो। और ये थ्री कंपोनेंट्स हैं वो हमारी हैं Ground materials, fibres and cells. जो इसकी टाइप्स हैं, Connective tissue की जो टाइप्स हैं वो इन्हीं बातों पे डिपेंड करेंगे कि उसके अंदर Ground मटेरियल्स कैसा है, fibres किस तरह के हैं और cells किस टाइप के पाए जाते हैं। आइए हम लोग अब इनमें से एक एक करके जानने की कोशिश करते हैं कि Ground मटेरियल्स क्या है, fibres क्या है और cells क्या है। सबसे पहला पॉइंट है that is the ground materials, जिसे हम लोग matrix नाम से भी जानते हैं, या matrix के नाम से भी जाना जाता है। Matrix के अलावा हम इस Ground मटेरियल को मीडियम वर्ड से भी प्रोनाउंस कर सकते हैं। ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड के नाम से भी जाना जाता है और इसे हम इंटरसेलुलर फ्लूइड भी कहते हैं। मीन्स Ground मटेरियल का कौन कौन सा नाम हो गया? एक नाम हो गया हमारा दैट इज द matrix, दूसरा नाम हो गया दैट इज द मीडियम, तीसरा नाम हो गया इंटरस्टिशियल फ्लूइड्स, या चौथा नाम हो गया it is the intercellular fluids. जब हम फिजिकली देखते हैं तो ये पाते हैं कि ये जो matrix है ये सॉल्यूशन के फॉर्म में, जेल के फॉर्म में या सॉलिड फॉर्म में भी पाई जा सकती हैं और usually it is amorphous in nature.
Chemically ये ग्लाइकोप्रोटीन एंड म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स के बने हुए होंगे, ग्लाइकोप्रोटीन एंड म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स। इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं ये इसके अंदर ग्लू प्रॉपर्टी पाई जाती हैं। हम कह सकते हैं it is made up of adhesive materials. Means conclude क्या, क्या हुआ कि ground materials are also called matrix, medium, interstitial fluid और extra cellular, sorry intercellular fluid. Physically it is amorphous in nature. It may be in liquid form, in gel form or in solid form. Chemically it is made up of glycoprotein and mucopolysaccharides and it has glue-like property, and these chemicals glycoprotein and mucopolysaccharides behave like a adhesive materials that helps to bind, to join two organs or two tissues. तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि matrix क्या होती हैं, Ground मटेरियल्स क्या होता है। जो नेक्स्ट हमारा है that is the connective tissue fibres. अब ये जो Connective tissue fibres हैं वो matrix के अंदर या Ground मटेरियल के बीच में पाई जाती हैं और यूजुअली ये दो तरह की प्रोटीन से बनी होंगी। एक प्रोटीन का हम नाम देते हैं it is fibrous protein और दूसरे प्रोटीन का हम नाम देंगे it is the collagen protein. Fibrous protein and collagen protein. और इस प्रोटीन के नेचर के अकॉर्डिंग हम इस Connective tissue fibres को थ्री ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। एक को कहते हैं हम लोग collagen fibre, also called white fibre, दूसरा है elastic fibre, also called yellow fibre, और तीसरा है reticular fibres. क्या हो गया कि fibres प्रोटीनस इन नेचर है जो कोलेजन फॉर्म में या फाइबर के फॉर्म में पाई जाएंगी और ये जो फाइबर इस Connective tissue में पाई जाएंगी वो थ्री टाइप्स की हो सकती हैं। उसे हम लोग नाम देते हैं कोलेजन फाइबर और White फाइबर, elastic फाइबर और yellow fibre and reticular fibres. इसके बाद जो लास्ट कंपोनेंट है that is the connective tissues. इस Connective tissues में डिफरेंट टाइप्स के cells पाई जाती हैं। अब यहाँ पे जो cells हम वर्ड यूज कर रहे हैं, ये cells को हम लोग दो वर्ड यूज करते हैं। एक को कहते हैं ब्लास्ट और दूसरे को कहते हैं साइट्स। मीन्स जो हमारी Connective tissues हैं उनके अंदर cells हैं उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया। एक नाम दिया गया ब्लास्ट और दूसरे को नाम दिया गया सिस्ट साइट्स।
यदि सपोज करें कि वो जो सेल है वो भी इमैच्योर सेल है, तब हम उसको नाम देंगे इट इज अ ब्लास्ट। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम वर्ड यूज कर रहे हैं फाइब्रोब्लास्ट, इसका मतलब क्या हुआ कि ये अभी इमैच्योर है, इसके अंदर मैच्योरिटी नहीं आई है। और जब इसी सेल्स के अंदर मैच्योरिटी आ जाएंगी तब हम इसका नाम देंगे it is the fibrocytes. Means कि जो साइट्स हैं these are the mature cells. ये जो सेल्स हमारी Connective tissues में पाई जाती हैं, इनका मेन दो फंक्शन है। एक होगा इट सिक्रीट matrix और ground material and it also secrete fibres. Specially जो फाइब्रोब्लास्ट है, ये फाइब्रोब्लास्ट Connective tissues के matrix को या ग्राउंड मटेरियल्स को सिक्रीट करता है और fibres को भी सिक्रीट करता है। इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स के Connective tissues में अलग-अलग टाइप्स के सेल्स पाई जाती हैं, जैसे Adipose cells या आप नाम देख सकते हैं plasma cells, mast cells, macrophage, reticular cells, etcetera etcetera. ये नाम आपको हो सकता है अभी कुछ नया सा लग रहा हो, याद करने में आपको परेशानी हो रही हो, समझने में आपको नया सा वर्ड लग रहा हो, लेकिन जैसे जैसे हम इस सिलेबस को आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे ये सारे नाम आपके लिए फैमिलियर हो जाएंगे और इसको याद करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। अभी सिर्फ इतना ही जानते हैं हम लोग कि Connective tissues के अंदर थ्री कंपोनेंट्स हैं। Number one is the ground material और matrix, number two is the fibre and number three is the cells. अब डिपेंडिंग अपॉन दीज मटेरियल्स जो हमारी Connective tissues हैं, इन Connective tissues को हम लोग दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं। एक को हम लोग नाम देते हैं इट इज डेंस या Connective tissue प्रॉपर और दूसरे को हम लोग नाम देते हैं it is connective tissue या specialised connective tissue. Connective tissue proper and specialised connective tissues. आज हम लोग सिर्फ Connective tissue प्रॉपर के बारे में जानकारी हासिल करेंगे, स्पेशलाइज्ड Connective tissues को अगले क्लास में स्टडी करेंगे। अब ये जो Connective tissue प्रॉपर है इसको फर्दर दो ग्रुप में डिवाइड किया गया। एक का हम नाम देते हैं डेंस Connective tissue और दूसरे का नाम देंगे it is the loose connective tissues. Dense connective tissues and loose connective tissues. अब ये जो Connective tissue प्रॉपर है उसे हम लोग डेंस Connective tissue कहेंगे या लूज Connective tissue कहेंगे, वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि उसके अंदर जो matrix है, जो ग्राउंड मटेरियल है, वो किस फॉर्म में है। यदि वो ग्राउंड मटेरियल थिक है, जेल फॉर्म में है या सॉलिड फॉर्म में है, तो हम कहेंगे it is the dense connective tissues. और यदि वही ग्राउंड मटेरियल लिक्विड फॉर्म में है, लूज फॉर्म में है, लो विस्कोसिटी के फॉर्म में है, तब हम उस Connective tissue प्रॉपर का नाम देंगे it is the loose connective tissues. अब ये जो दोनों Connective tissues हैं फर्दर थ्री थ्री ग्रुप्स में डिवाइड की जाती हैं, थ्री थ्री टाइप्स में डिवाइड की जाती हैं। जो डेंस Connective tissues है उसके लिए जो नाम है that is the regular connective tissue, irregular connective tissue and elastic connective tissue. और जो लूज Connective tissue है उसको फर्दर थ्री ग्रुप्स में डिवाइड की गई। एक का नाम दिया गया areolar tissue, second is the adipose tissue and third one is the reticular tissues. आइए हम लोग इनमें से हर एक के बारे में जानते हैं कि इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। जो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे about the loose connective tissues. अब हमें मालूम है कि जो लूज Connective tissues हैं इसके अंदर जो matrix है उसकी विस्कोसिटी काफ़ी कम होगी, लिक्विड होगी। क्या आपको मालूम है कि हमारे बॉडी के अंदर जो लार्जेस्ट ऑर्गन है उस ऑर्गन का क्या नाम है? हमारे बॉडी में जो लार्जेस्ट ऑर्गन है that is called skin. Skin को हम लोग लार्जेस्ट ऑर्गन मानते हैं, हमारी बॉडी का ये लार्जेस्ट ऑर्गन है। और ये जो स्किन है वो किसके ऊपर है? तो that is on the areolar tissue. Means जो हमारी स्किन है वो मसल से कनेक्टेड है, मसल से अटैच्ड है, मसल से ज्वाइंट है। और वो मसल से किसके थ्रू ज्वाइंट होंगी? तो जिस टिश्यू के द्वारा ज्वाइंट होंगी that is the areolar tissue, loose connective tissue. और कौन सा? तो it is the areolar tissues. आइए हम लोग जानते हैं कि एरियोलर टिश्यू क्या होता है और इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। सबसे पहले कि एरियोलर टिश्यूज हैं तो इसके अंदर जो matrix है हम लोग को मालूम हो गया कि वो फ्लूइड शेप में होंगे, लिक्विड शेप में होंगे। और इनके अंदर जो fibres होंगे वो फाइन fibres थ्रेड फॉर्म में होंगे, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को फॉर्म करेंगे। और ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर रहे हैं, इस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से वहाँ पर एक नेटवर्क का फॉर्मेशन होगा, मीन्स मकड़े की जाली की तरह कुछ स्ट्रक्चर वहाँ पे बन जाएगा। मीन्स एरियोलर टिश्यू में लूज matrix है और उसके अंदर फाइन थ्रेड्स हैं, और ये जो फाइन थ्रेड्स हैं एक्चुअल में क्या है, these are the fibres and these fine threads form a network. अब जो नेटवर्क बन रहा है उसके बीच में क्या होगा, कुछ स्पेस रहेंगी, कुछ एम्प्टी स्पेस होंगी, और वो जो एम्प्टी स्पेस होती हैं उसका हम नाम देते हैं it is the areolae. Air word से एयर थिन होता है, काफ़ी स्पेस है, इस तरह से यहाँ पर भी काफ़ी स्पेस है, काफ़ी मूवमेंट के लिए स्पेस है, और इसलिए इसका उन्होंने नाम क्या दिया, इट इज द एरियोली, और इसी एरियोले से इसका नाम बना एरियोलर टिश्यू।
अब ये जो matrix है हमारी वो फ्लूइड लाइक है और लूज Connective tissue को बना रही हैं। अब ये हमारे बॉडी में किस किस ऑर्गन पे पाया जाएगा? तो सबसे पहले ये चूंकि इसका matrix फ्लूइड है, इसका मतलब हुआ कि इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होगी और फ्लेक्सिबिलिटी जहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी की आवश्यकता है हमारे बॉडी में, वहाँ पे जो टिश्यू Connective tissue होगा that is the areolar connective tissue. जैसे फॉर एग्जांपल हमने पहले स्टडी कर लिया कि स्किन के नीचे जो टिश्यूज हैं that is the connective tissue. इसके अलावा हमारी बॉडी में ब्लड वेसल्स हैं जिसके थ्रू ब्लड सर्कुलेट हो रही होती हैं, उसके सराउंडिंग में एरियोलर Connective tissue पाई जाएंगी। बॉडी के अंदर ग्लैंड्स हैं या लोब्स मीन्स कोई ग्रंथि है, कोई थैली है, जैसे हमारी सलेवरी ग्लैंड्स हैं या हमारी स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हैं। तो ये जो जितने भी ग्लैंड्स होंगे बॉडी में जहाँ से कोई केमिकल सिक्रीट हो रहा हो, उस ग्लैंड्स की जो आउटर सरफेस होगा that is the वहाँ, या उस ग्लैंड्स के जो वाल होंगी उस वाल में जो टिश्यू पाई जाएंगी that is the connective tissue. हमारी जो बॉडी के अंदर नर्व्स हैं उन नर्व्स के सराउंडिंग जो टिश्यू पाई जाएंगी that is the areolar tissue. Body में बोन मैरो, बोन मैरो होती है, बोन के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है बोन मैरो, उस बोन मैरो में कनेक्टिव एरियोलर Connective tissue पाई जाती हैं। मीन्स जहाँ जहाँ पे फ्लूइडिटी की, फ्लेक्सिबिलिटी की आवश्यकता है, इलास्टिसिटी की आवश्यकता है, वहाँ जो टिश्यू पाई जाएंगे that is the areolar connective tissue. तो हम लोगों ने जान लिया कि एरियोलर Connective tissue का matrix कैसा होगा। अब ये जो एरियोलर Connective tissue के अंदर जो fibres होंगे उन fibres को हम लोग दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं कि there are two types of fibres. एक का हम नाम देते हैं White फाइबर, जिसको लोग collagen फाइबर भी कह सकते हैं, और दूसरे को हम नाम देते हैं it is the yellow fibre. White fibre या इसी का नाम हो गया collagen फाइबर, और दूसरा हो गया yellow फाइबर या इसी का नाम हो गया elastic fibre. और जो तीसरा टाइप है that is the reticular fibres. Means जो एरियोलर tissues हैं उस एरियोलर tissues में तीन तरह के fibres पाई जाएंगी। These are the white fibres, yellow fibres and the reticular fibres. और जो cells हैं वो cells कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे fibroblast, plasma cells, mast cells, pigment cells या macrophages. तो these are the cells जिसके अराउंड में हमारी ये हमारी एरियोलर टिश्यू पाई जाती है। अब एरियोलर टिश्यू के बाद जो नेक्स्ट टिश्यू है लूज Connective tissue के अंदर, that is the adipose tissue. अब ये जो Adipose tissues होती हैं इनके अंदर जो matrix है वो तो मालूम हो गया कि वो matrix क्या होंगी, लूज होंगी, लेकिन यहाँ पे जो cells होंगे वो cells स्फेरिकल होंगे, बॉल शेप की होंगी और उनके बीच में फैट ग्लोब्यूल्स पाई जाती हैं। और चूंकि ये फैट ग्लोब्यूल्स इसके बीच में पाई जाती हैं, इसीलिए इसका नाम दिया जाता है it is the adipose tissue. और इसी फैट ग्लोब्यूल्स के चलते जो न्यूक्लियस है वो न्यूक्लियस से सेंटर में ना होकर पेरीफेरी में हो जाती हैं। क्या हम लोग इस, इसका क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया Adipose tissue का कि इसके अंदर जो cells होंगे वो राउंड होंगे, ओवल होंगे, स्फेरिकल होंगे और उन cells के अंदर फैट ग्लोब्यूल्स पाई जाएंगी। और चूंकि वहाँ पे फैट ग्लोब्यूल्स पाई जा रही हैं, इसलिए जो उसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो न्यूक्लियस हमारी पेरीफेरी में चला जाएगा, मीन्स वो न्यूक्लियस से सेंटर में नहीं होगा। दूसरा पॉइंट है कि इसके अंदर जो फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं वो fat globules white fat formation करते हैं और कभी-कभी ये येलो फैट के फॉर्म में भी होंगे, लेकिन इनका कलर ब्राउन कलर का अपीयरेंस होगा। होता तो ये वाइट फैट है या येलो फैट है, लेकिन जब हम अपीयरेंस देखते हैं तो उसमें बहुत सारे Adipose tissue में ब्राउन कलर की अपीयरेंस में नज़र आती हैं। और ये जो ब्राउन कलर की अपीयरेंस है वो क्यों है? तो due to presence of pigment. Pigment means कि कोई कलर है, वो कलर उस फैट के साथ मिक्स हो गया है और उसके चलते जो वो Adipose tissue है उसका हमें कलर कैसा दिखाई दे रहा है, that is the brown in colour. अब ये Adipose tissue हमारे बॉडी में कहाँ पाई जाएंगी, कहाँ पाई जाएंगी इसको जानने से पहले हम थोड़ा सा ये जानते हैं कि Adipose tissue का फंक्शन क्या है। हम सभी को मालूम है कि हमारी बॉडी के अंदर फैट होता है। आप ऐसा महसूस किए होंगे कि जो पर्सन फैटी है, मीन्स जो ओबेज पर्सन है, जिनका वेट ज़्यादा है, जिनके बॉडी के ऊपर फैट ज़्यादा है, वैसे पर्सन को ठंड कम लगती है। यदि ऑब्जर्व नहीं किया होगा तो आप ऑब्जर्व करना कि जो दुबले पतले पर्सन होंगे उनको ठंड ज़्यादा लगती है और जो मोटा ओबेज पर्सन होगा उनको ठंड कम लगता है। ऐसा क्यों होता है? Due to presence of the adipose tissues, कि उनके बॉडी में जो फैट टिश्यू फैट है वो फैट क्या हमारा है एक्चुअल में it is the adipose tissue, और फैट जो है it is the bad conductor of heat. को हीट का बैड कंडक्टर है, मीन्स बाहर के टेम्परेचर को अंदर नहीं जाने देगा और अंदर के टेम्परेचर को बाहर नहीं निकलने देगा। नतीजा क्या होगा कि सपोज करें कि बाहर के एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन है, कूल टेम्परेचर है, लेकिन चूंकि वो टेम्परेचर उस पर्सन के बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर पा रहा है, उसकी बॉडी का जो इंटरनल पार्ट है वो उसको सेंस नहीं कर पा रहा है, तो वैसे पर्सन को ठंड कम लगती है। और यही उल्टा हो गया कि यदि कोई थिन है, जिनके बॉडी के ऊपर फैट कम है, चर्बी कम है, तो उनको ठंड ज़्यादा महसूस होगी। तो पहला फंक्शन हो गया हमारा Adipose tissue का कि it is a insulator of the body, कि बॉडी को ये इंसुलेट करता है, बॉडी को ये ठंड से बचाता है। मीन्स ये बॉडी का ऑर्गन को भी ठंड से बचाएगा। मीन्स क्या हुआ कि बॉडी का जो सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं उन सेंसिटिव ऑर्गन्स के सराउंड में Adipose tissue पाई जाएंगे। दूसरा, आप सोसाइटी में महसूस करेंगे कि कोई फैटी पर्सन है, कोई ओबेज पर्सन है और वो किसी कारण से ज़मीन पे गिर गया तो उसे चोट कम महसूस होगी, लेकिन कोई दुबला पतला पर्सन है वो यदि ज़मीन पे गिर गया किसी भी कारण से तो उसे तो चोट ज़्यादा महसूस होगी, उसे दर्द ज़्यादा महसूस होगी। इसका कारण क्या हुआ कि जो ओबेज पर्सन है उनके बॉडी के अंदर फैट है, that is the adipose tissue, और वो Adipose tissue कुशन का काम कर रहा है। मीन्स यदि कोई जर्क लग रहा है, कोई हीट हो रहा है, कोई मैकेनिकल हीट हो रहा है, तो उनका जो Adipose tissue है उस मैकेनिकल हीट को एब्जॉर्ब कर ले रहा है, उस चोट को बर्दाश्त कर ले रहा है और पर्सन को फिर चोट महसूस नहीं हो रही है। इसका मतलब क्या हो गया कि this adipose tissue act as a cushion. तो दो फंक्शन हो गया Adipose tissue का। पहला फंक्शन हो गया कि it act as a insulator and दूसरा हो गया it act as a cushion, कि कुशन की तरह काम करता है। अब हमारे बॉडी का वो ऑर्गन जहां पे कुशन की आवश्यकता है, जैसे सपोज करें कि हमारी आई बॉल है, हमारी आई बॉल फिक्स है, जैसे हम जंप करेंगे तो आई बॉल अपने पोजीशन पे रहेगा। यदि उसको कोई जर्क महसूस भी हुआ तो वहाँ पे कोई टिश्यूज होंगी जो उस टिश्यू उस जर्क को एब्जॉर्ब कर लेंगी। तो वो जो टिश्यूज हैं वो कौन सी टिश्यूज हैं? That is the adipose tissues. Heart है, हार्ट हमारी बॉडी के अंदर फिक्स है, यदि हमारी जर्क भी लगेगी उसके बाद भी हार्ट अपने पोजीशन पे फिक्स रहता है, उस पर जर्क का महसूस नहीं होगा। तो वो क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हार्ट के सराउंडिंग में Adipose tissue है जो जर्क को एब्जॉर्ब कर रहा है। इसी तरह से किडनी है, मीन्स जितने भी वाइटल ऑर्गन्स है बॉडी के अंदर, जिन जो सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं उन ऑर्गन्स के ऊपर यह कुशन का काम करता है, उनके शॉक को एब्जॉर्ब करने का काम करेगा। तो कहाँ कहाँ पाई जाएंगी? तो कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं कि जैसे बॉडी का किडनी है तो एक किडनी में पाई जाएगा, हार्ट है तो हार्ट के सराउंडिंग पाई जाएगी, आईज है तो आई के eye ball, eye means eye ball के सराउंडिंग पाई जाएंगी। और ये तो हम जान ही चुके हैं कि जो सबक्यूटेनियस टिश्यू है, मीन जो स्किन के नीचे का जो टिश्यू है, that is the also adipose tissue. Areolar, areolar tissue भी है, लेकिन यदि वहाँ पे फैट डिपॉजिट हो गया तो वो क्या हमारा है, that is the adipose tissue. तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि Adipose tissue का क्या स्ट्रक्चर है। अब हम लोग थोड़ा सा इसके फंक्शंस के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला हो गया फंक्शन कि it acts as a insulator, कि ये इंसुलेटर की तरह काम कर रहा है टू प्रिवेंट हीट लॉस, जाकि हीट का लॉस न हो सके। It acts as a shock absorber, कि ये शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम कर रहा है around kidney, eye and eyeball, heart etcetera. It helps blood corpuscles formation, जो ब्लड के अंदर जो ब्लड सेल्स हैं उन ब्लड सेल्स को बनाने में ये हेल्प कर रहा है। चूंकि ये कुशन की तरह काम कर रहा है तो it also act as a protective and the supportive for the in various internal organs. और हम सभी को मालूम है कि जो फैट है वो फैट यदि हमारे बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब डिपॉजिट है तो हम हमारे बॉडी को उस फैट से एनर्जी मिलती रहती है, means it also act as a food reserve. तो Adipose tissue का काम क्या हो गया कि it act as a insulator to prevent the loss of heat, it act as a shock absorber around the kidney, eyeball, hearts etcetera, it helps in the formation of the blood cells, it acts as a protective and supportive for the various internal organ, and last it act as a food reserve. तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि लूज Connective tissue क्या है। और जो तीसरा बच गया that is the reticular connective tissues. तो reticular connective tissues के अंदर वही सारी कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती हैं जो कि हमारे एरियोलर Connective tissue में पाई जाएंगे। अब हम लोग दूसरे टाइप को स्टडी करने की कोशिश करते हैं, that is the dense connective tissues. अब ये जो डेंस Connective tissues हैं, इस डेंस Connective tissues को फर्दर थ्री कैटेगरी में डिवाइड किया गया, regular connective tissue, irregular connective tissue and elastic connective tissues. अब चूंकि ये हम लोग नाम ही ले रहे हैं कि it is a dense connective tissue, तब बताने की आवश्यकता नहीं है, क्लियर है कि इसके अंदर जो matrix होंगे, जो Ground मटेरियल्स होंगे, it will be in gel form और इन द सॉलिड फॉर्म और in the semi solid form. सबसे पहला वर्ड आया रेगुलर Connective tissues. तो वेरी सिंपल, ये भी हमें मालूम है कि सभी Connective tissues के अंदर fibres पाई जाएंगी। जब हम वर्ड यूज करेंगे रेगुलर Connective tissues, इसका मतलब हुआ कि जो fibres होंगे वो fibres अरेंज होंगे parallel to each other. Mean जितने भी fibres होंगे वो सारी की सारी fibres होंगी वो होंगी पैरेलल टू ईच अदर। और जब वो पैरेलल टू ईच अदर होंगी, नतीजा क्या होगा, दे विल फॉर्म बंडल्स, कि वो एक बंडल्स का फॉर्मेशन करेंगी। मीन्स बहुत सारे Connective tissues के fibres, मतलब रेगुलर Connective tissue के अंदर बहुत सारे fibres आपस में मिलेंगे और मिलकर के एक बंडल्स का अरेंज करेंगे।
इतना ही नहीं, जितने भी बंडल्स का फॉर्मेशन होगा वो सारे बंडल्स भी एक दूसरे के पैरेलल कंडीशन में रहेंगे, पैरेलल स्टेज में रहेंगे और इससे हम लोग कहेंगे it is the regular connective tissue. जैसे आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि हमारे White fibres हैं, ये सारे White fibres क्या है, पैरेलली अरेंज्ड हैं और एक बंडल्स में हैं, और इन दोनों White fibres के बीच में जो सेल्स हैं उस सेल्स हम लोग क्या नाम दे रहे हैं, it is the fibroblast. और जो हमारी जो ये लिक्विड फॉर्म है दिस इज द matrix की ये हमारी क्या हमारी these are the matrix present in the dense connective tissues. जब हम इर्रेगुलर Connective tissue की बात करते हैं तो नाम से ही क्लियर है कि यहाँ पे जो Connective tissues के अंदर जो fibres होंगे वो fibres एक दूसरे से पैरेलल नहीं रहेंगे और वो एक इर्रेगुलरली इस साइट इसके matrix के अंदर अरेंज रहेंगे, तब हम उसे क्या कहेंगे, it is the irregular connective tissue. ये जो डायग्राम हम देख रहे हैं this is the example of the irregular connective tissues. इसके अंदर जो fibres हैं ये सारे fibres क्या हैं, वो पैरेलल अरेंज्ड नहीं है, जिगजैग रूप फॉर्म में ये अरेंज्ड है और इसलिए हम इसे कहेंगे it is the irregular connective tissue. अब लास्ट आया that is the elastic connective tissue. अब इसके नाम से ही क्लियर है कि इसके अंदर इलास्टिसिटी है। इलास्टिसिटी मीन्स लचीलापन है और हमें मालूम है कि यदि कोई भी फाइबर बंडल के फॉर्म में आ जाएंगे तब उसके अंदर इलास्टिसिटी नहीं रहेंगी। तो ये जो इलास्टिक Connective tissues होंगी, ये इलास्टिक Connective tissue के अंदर fibres होंगे और fibres ब्रांच्ड fibres होंगे। यहाँ पे आप दिखाई दे रहा है these are the fibres and these are the branched fibres and these fibres have the elasticity. तो इस तरह के डेंस Connective tissue का हम नाम देंगे it is the elastic connective tissues. तो हम लोगों ने ये जान लिया कि डेंस Connective tissues के कितने टाइप्स होते हैं और उनकी क्या-क्या खासियत है, क्या-क्या उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब आइए हम लोग इसी को हम लोग रिपीट करते हैं। डेंस Connective tissue सबसे पहला हमारा है that is the regular connective tissue. तो हम लोग स्टडी कर चुके हैं कि बंच ऑफ fibres होंगे, इनके अंदर जो सेल्स होगा वो फाइब्रोब्लास्ट सेल्स होंगे, इनके अंदर fibres होंगे, fibres दोनों तरह के होंगे, collagen fibres भी होंगे और elastic fibres भी होंगे। जो collagen fibres होते हैं उससे हम लोग क्या कहेंगे, it is the white fibre, और जो elastic fibres होते हैं उससे हम लोग क्या कहते हैं, it is the yellow fibres. Regular connective tissue के बाद जो नेक्स्ट हमारा है दैट इज द, थोड़ा सा हम जानते हैं collagen White fibres के बारे में। हम लोग पढ़ चुके हैं कि ये सारे के सारे fibres क्या होंगे, पैरेलल अरेंज्ड होंगे, सारे सारे बंडल के फॉर्म में होंगे और ये जो बंडल के बीच में सेल्स पाई जाएंगी जो स्पिंडल शेप्ड सेल्स होंगी और वो सेल्स हम लोग क्या नाम देते हैं, it is the fibroblast. और इसकी जो इलास्टिसिटी होगी वो लो इलास्टिसिटी होगी। एक बात और जान लें, ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फाइबर पाया जाता है और इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऐसा है कि this is the more stronger than iron. जब आयरन आप देख रहे होंगे, फील करते होंगे, महसूस करते होंगे, उसके अंदर जो स्ट्रेंथ है उससे ज़्यादा स्ट्रेंथ इन White fibres में पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा है द, इसी White fibres के बारे में क्या कहा जा रहा है कि हाई स्ट्रेंथ है, कि स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है बट लो इलास्टिसिटी, लेकिन उनकी इलास्टिसिटी कम है compare to the yellow fibre means elastic fibres. ये जो टेंडन्स होंगी बोन के अंदर, जो बोन पे जो टेंडन्स जो बोन और मसल्स को आपस में ज्वाइंट कर रही हैं उससे हम लोग टेंडन कहते हैं। उस टेंडन के अंदर जो हमारी Connective tissue है वो Connective tissue कौन सा है, that is the this dense connective tissue and that is the collagen fibres. इसके अलावा ये जो हार्ट है, ब्लड वेसल्स है, किडनी है, ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, आई बॉल है, इसके भी जो कवरिंग होगी वो कवरिंग भी इन्हीं White fibres की बनी हुई होती हैं। इतना ही नहीं कि हमारी जो बोन के अंदर स्कल है, स्कल के अंदर बॉडी के अंदर जो स्कल है उस स्कल के अंदर बहुत सारे जॉइंट्स होते हैं और वो जॉइंट्स इमूवेबल होते हैं और वो जो जॉइंट्स हैं वो जॉइंट्स किसके द्वारा बनाई जाती हैं, तो that is the collagen fibre और कहेंगे that is the regular connective tissue और specially that is the collagen fibre और द White fibres. मीन्स कि जहाँ जहाँ पे बॉडी को स्ट्रेंथ की आवश्यकता है, जहाँ जहाँ बॉडी को सपोर्ट की आवश्यकता है, जहाँ जहाँ बॉडी के अंदर, अ, स्ट्रॉन्ग मैकेनिकल सपोर्ट की आवश्यकता है, उन सभी पार्ट्स में हमारी यही रेगुलर Connective tissue पाई जाती हैं और जिसके अंदर white fibres means collagen fibres का अमाउंट ज़्यादा होगा। लास्ट आ गया हमारा that is the elastic fibre, इसे हम लोग दूसरा नाम देंगे it is the yellow fibre. तो इसके बारे में क्या बताया गया कि ये थिक है, ब्रांच्ड है, लूजली अटैच्ड है, इरेगुलर है, इसके अंदर स्ट्रेचिंग पावर ज़्यादा है, नामी है इलास्टिक फाइबर मीन्स इसके अंदर इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है। इसके बीच में कुछ Adipose tissues पाई जाती हैं और जो लिगामेंट्स हैं मीन्स जो बोन की जो जॉइंट्स है जहां फ्लेक्सिबिलिटी की ज़्यादा आवश्यकता है तो वो जो जॉइंट्स होती हैं उन जॉइंट्स के अंदर ये येलो elastic fibres का अमाउंट ज़्यादा पाया जाता है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल बताया गया कि लंग्स है, लंग्स हम, हम ब्रीदिंग करते हैं, लंग्स को एक्सपेंड होना है और फिर उसको कॉन्ट्रैक्ट करना है, तो वहाँ पे जो फाइब्रस सेल्स हैं that is the elastic fibres. या हमारे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम के जितने भी पार्ट्स हैं वो सारी के सारी पार्ट्स, या ब्लड वेसल्स है या जीआईटी है या स्किन है, मीन जहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी की आवश्यकता है वहाँ पे हमारी ये फाइब्रस येलो फाइबर वाले डेंस रेगुलर Connective tissue पाई जाएंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने कंप्लीट किया ये चैप्टर, ये टॉपिक है that is the connective tissues. अब इसके अंदर एक टॉपिक रह गया, that is the specialised connective tissue, क्योंकि हम लोगों ने जो डिस्कशन किया वो हमारा क्या था, Connective tissue प्रॉपर। जो दूसरा कैटेगरी था that is the specialised connective tissues, वो पॉइंट हमारी रह गई। उसको हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि उसके अंदर दो बोन्स, दो टिश्यूज आती हैं, एक का नाम है बोन और दूसरे का नाम है ब्लड। हमें इंडिपेंडेंट चैप्टर स्टडी करना है that is related to the bone, और दूसरा एक अलग चैप्टर है that is related to the blood, जहां हम बोन के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, हम ब्लड के चैप्टर करेंगे तो ब्लड के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो हम इन टिश्यूज का डिस्कशन उस चैप्टर के अंदर करेंगे that is the bone and blood. मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारे टॉपिक आपको क्लियर हो गई होंगी, सारे टॉपिक समझ में आ गई होंगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट्स हो, कोई क्वेश्चंस हो, कोई कंफ्यूजन हो, तो अपने कंफ्यूजन को, डाउट्स को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं उसे रिप्लाई करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा। Thank you very much for staying with me for such a long duration. Thanks a lot.